मतगर्णा इस्थल की सुरक्षा वेवस्था हुई कड़ी कौन कहां से जाएगा हुआता है आड़ विधान सभा सीटों की गर्णा सुभई आठ बजे से होगी प्रारम विधान सभा चुनाओ 2018 की मतगर्णा की तैयारियां लगभग पूरी हो गई है मतगर्णा इस्थल से 100 मीटर के दारे में धारा 144 लगा दी गई है हम आपको बता दें सबसे पहले डांक मतपत्रों की गिंती सुभई 8 बजे से प्रारम हो जाएगी इस चुनाओ में प्रसासन पूरी मुस्तैदी के साथ मतगर्णा कराने के लिए तयार है आएए देखते हैं यहां पर इस्थितियां क्या बया करती है हमारे समवारदाताओं ने इस्थित का जाए जालिया हम इस समय मौदूद हैं रीवा के इंजिनरिंग कालेज में 11 तारीक को यहां पर मतगर्णा होनी है मतगर्णा की पूरी तियारी हो चुकी है तमाम आला अपसर यहां पर इस समय मौदूद हैं वो तैयारियों को अंतिम रूप दे रहे हैं यहां पर जैसे कि आप देख पा रहे होंगी यहां पर करना जारा यहां पर सारे अधिकारियों इस समय मौदूद हैं गाड़ियां में हम उनकी जलग पार से दिका रहे हैं यह अब ही आप जैसा कि देखी रहे थे पूरे आला दिकारी यहां पर अंदर मौजूद हैं मतगर्णा की तैयारियां का बिल्कुल अंतिम रूप दिया जा चुका है 11 तारीक को मतगर्णा का रिजल्ट आना है हर तरीके की विवस्ता यहां पर बना ली गई है सुरक्षा के चाक चौबन इंतजाम किये गए हैं बगैर परमीशन के यहां पर कोई आ नहीं सकता है एतिहात के तौर पर धारा 144 लगा दी गई है यहां पर 144 का मतलब है जादा तादाद पर 5 या 5 से जादा लोग वैसे भी कठा नहीं हो सकते हैं तमाम सुरक्षा वेवस्ता को ध्यान में रखते हुए त्यारियां की गई हैं 11 दिसंबर को मत्द प्रदेश में विधान सवा के मतगर्णा होनी है मतगर्णा को लेकर रीवा में भी जीला प्रशाशन में पूरी तयारी के लिए इसके लिए अलग अलग वैरिकेट्स बनाए गया हैं मीडिया करमी अर्ट जाओ चक्षाथ और जो विदाधायान फ़ट्याशिया उनके ऐजेंटों के लिए भी अलग अष्वाय गए हैं हम अपनी समय कि कहेंगे कि इधर से जो प्रवेश करेंगे और मीडिया करमी और प्रेक्षक जो है यहां से आएंगे इसके बाद जो है गेट नंबर चार और एक से जो है अभिहरती एजन्ट दो से मीडिया करमी प्रवेश करेंगे why कि दिर्वाचन की जो बतकरना है उसकी पूरी तैयारी कर ली गई है पूलिस बेवस्था भी यहां पर दुरुस्त रखी जाएगी चारों तरब से जो है वैरिकेट्स लगा दिये गए हैं पूलिस यहां पर सुरक्षा पर रहेगी क्योंकि भारी ताधात में जो है जो प्रत् नागर निगम के भी अधिकारी हैं यस्पी भी यहां पर मौझूद हैं आई हम आपको और भी दिखाते हैं आगे क्या कहां पर दिवस्थाएं की गई है जिला प्रशाशन के द्वारा मतकरना को लेकर यहां से प्रेक्षक प्रवेश करेंगे साथी मीडिया कर भी भी यहां नहीं ले जाएगा रीवा दर्शन के लिए इंजेंग कॉलेश से सुरेंति व्यादि जैसा कि आप मेरे पीछे देख पा रहे हैं मतगरना के दिन के लिए बाहर से किसी भी तरीके का कोई भी आदमी नहीं आ सकेगा तो सासर ने कुछ इस तरीके की वेवस्था की गई है कि यहाँ पर अंदर जो भी लोग उखलब दोंगे चाहे वो मतगरना करने वाले हों एजेंट हों मीडिया कर्मी हों अधिकारी कर्मचारी हों सब के खाने पीने का इंतजाम भी प्रसासन ने यहाँ पर कर रखा है मैं एक बार आपको फिर से दिखाना चाहूंगा मेरे पीछे पर देख रहे हैं यहाँ पर खाने पीने की व्रसासन अपना तरने जा रहा है पानी का इंजाम उससे कर लिया है उसी के साथ खाने बनाने वालों की व्रस्तक की जा रही है और उनके लिए तकाल हर तरीके की वो सुविधा प्रसासन यहां पर उपलब्द करा रहा है जिससे बाहर से न कोई आ सके न अंदर से कोई बाहर जाए उसको किसी भी तरीके की यहां पर कोई भी विवस्ता बाहर जाने के लिए ना करनी पड़े हर वो उपलब्द समान जिसको अंदर जरुरत पड़ती है व्यक्ति को यहां पर उपलब्द कराया गया है रिवा दर्शन की मैं जावेंद से हम आपको बता दे ग्यारा तारीक को रिवा जिले के 158 प्रत्यासियों के भाग का फैसला होगा जिसमें प्रमुक है प्रदेश के उद्योग मंत्री राजेंद सुक जिला पंचा यहां पर मत्रणना की तैयारिया पूरी हो चुकी है ग्यारा तारीक को मत्रणना होनी है जैसा कि आपको मालूम है पूरे प्रदेश के साथ रिवा में भी 28 तारीक को चुनाव हुए थे चुनाव के बाद इसी जगह पर इवियम मसीनों को इकठा करके रखा गया था मैं बिदान सवा की मत्रणना होनी है यहां पर जैसे कि आप देख पा रहे हैं तमाम तरीके के इंतजाम पूरे किये जा चुके हैं आला अपसर यहां पर मौंजूद है वो तैयारियों को अंतिम रूप looks दे रहे हैं जैसे कि आप अपने स्कृ outlets का रहे हैं यहां की व्युस्ता प्रशासन ने पूरी तैयारी कर रखी जगा जगा बेरिकेट्स किये गए हैं कि किसी भी हालत में कोई भी अपरी इस्तित होने पर प्रशासन उसको तत्काल अपने नियांत्रण में ले चके किसी भी तरीके की अप्री इस्थिति पारपाने का प्रसासन ने पूरा इंतजाम कर लिया है जगा जब बेरिकेट्स हैं जगा जगा यहाँ पर अभी पुलिस नहीं प्यानाद की गई है अभी एक दिन बचे हुए है यहाँ पर जगा जगा चप्पे चप्पे पर पुलिस मौजूद होगी। पुलिस की मौजूद्यी यह दर्शाएगी कि यहाँ पर किसी भी तरीके की अप्रे इस्थिती ना होने पाए। तेह कर ली है, मैं आपको बता दूँ, मतगणना के लिए, एक बार फिर से आपको बता दूँ, मतगणना की त्यारियां पूरी हो गई है, यहाँ पर किसी भी तरीके की सुरच्चा वेवस्ता की गई है, गेट को पूरी तरीके से ब्लॉक कर दिया गया है, बगैर कार्ड के ज झाल झाल